हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को इस यूट्यूब चैनल में और हम बात करने वाले हैं बेहद ही इम्पोर्टेंट रिपोर्ट को लेकर के। तो आइए इसके एक एक पॉइंट को देखते हैं और समझते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं Energy Transition Index 2020 को लेकर के, जो कि WEF यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी कि विश्व आर्थिक मंच के द्वारा ये जारी किया गया है, जिसमें टॉप पर है स्वीडन। भारत की बात करें तो चौहत्तरवें स्थान पर अपना कंट्री India है। ये किस आधार पर जारी किया गया है, इस रैंक में आने के लिए क्या किया जाता है, तो आर्थिक विकास, ऊर्जा सुरक्षा और पर्यावरणीय स्थिरता के मापदंडों में सुधार करने पर ये रैंकिंग मिलती है, जिसमें टॉप पर है कौन सा कंट्री, तो स्वीडन। अपना कंट्री है चौहत्तरवें स्थान पर इस रैंकिंग में। यहाँ पर बात करेंगे Energy Transition Index 2020 में टॉप 10 रैंक वाले कंट्री का, जैसे सबसे नंबर वन पर है स्वीडन, दूसरे स्थान पर है स्विट्जरलैंड, तीसरे स्थान पर है फिनलैंड, चौथे स्थान पर है डेनमार्क, पांचवें स्थान पर है नॉर्वे, छठे स्थान पर है ऑस्ट्रिया, सातवें स्थान पर है यूके, आठवें स्थान पर है फ्रांस, नौवें स्थान पर है नीदरलैंड और दसवें स्थान पर है आइसलैंड। अब हम बात करेंगे WEF को लेकर के, क्योंकि इसी के द्वारा ये रैंकिंग जारी की गई है। यहाँ पर बात करेंगे WEF को लेकर के, जिसका पूरा नाम है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी कि विश्व आर्थिक मंच, जो है सार्वजनिक निजी सहयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसका हेडक्वार्टर है कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में। इसकी स्थापना 1971 में की गई थी। इसका मोटो यानी कि आदर्श वाक्य है committed to improving the state of the world. इसके फाउंडर और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन है, तो क्लाउस श्वाब, और ये रहे क्लाउस श्वाब। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।